आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं इस नए वीडियो में, जहां हम बात करेंगे IndiaBulls और इसमें जो फॉल हो रहा है अभी पिछले दो दिनों से, इसका क्या निष्कर्ष निकाला जा सकता है, आपको किस लेवल पर बाय करना है अगर बाय करना है तो, फंडामेंटल वैल्यूएशन क्या है कंपनी के, और नियर टर्म आउटलुक और लॉन्ग टर्म आउटलुक क्या बन रहा है टेक्निकल बेसिस पर। इस सब की समीक्षा करेंगे इस वीडियो में। आप वीडियो को देखिए, आगे हम बताते हैं आपको करना कैसे है। IndiaBull is one of the leading home loan lender in India. Bharat में काफी बड़ा लेंडर है IndiaBulls का, और आप अगर दिल्ली जैसे एरिया में या गुड़गांव जैसे एरिया में देखेंगे तो उनकी काफी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं, काफी बड़ा नाम है इनका, बहुत अच्छे से लोग जानते हैं। इनफैक्ट कैब ड्राइवर्स भी जानते हैं कि गुड़गांव का किस एरिया में IndiaBulls ऑफिस है। आप बोल दीजिए IndiaBulls के पास जाना है तो वो समझ जाएंगे। वो ये नहीं समझेंगे कि आपको टीसीएस के पास जाना है या कॉग्निजेंट ऑफिस के पास जाना है। अगर आप IndiaBull का ऑफिस बोलेंगे तो वो समझ जाएंगे गुड़गांव में आपका। तो ये समझ सकते हैं आप इसका कितना बड़ा इमेज है वहां पर। आपको पता ही होगा मंदिरा जी इनकी ब्रांड एम्बेसडर बना के रखा हुआ है इन्होंने, तो बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट भी किया है उन्होंने अपना ब्रांड को प्रमोट करने के लिए। मार्केट कैप की अगर बात की जाए तो इनकी मार्केट कैप जो है वो करीब करीब 9000 करोड़ की मार्केट कैप है और इसकी वैल्यूएशन फेस वैल्यू दो के बेसिस पर की गई है। तो काफी अच्छा कैप है, कोई स्मॉल कैप नहीं है और रिलेटिवली कंपनी की परफॉर्मेंस भी अच्छी रहती है। अगर सेल्स की बात की जाए तो मार्च के क्वार्टर एंड होने में सेल्स में कोई थोड़ा सा रिडक्शन हुआ है और उसके हिसाब से उनकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो 500 से घटकर करीब 126 रह गई है। तो इसके हिसाब से थोड़ा सा नेगेटिव व्यू बन रहा था मार्च के एंड में। और इनके पास में एडवांटेज ये है कि इनके पास ऑलरेडी अपनी एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टीज हैं बड़े-बड़े शहरों में, बॉम्बे, दिल्ली, चेन्नई और अदर सिटीज में इनके पास काफी सारी प्रॉपर्टी, 4 लाख से ज्यादा प्रॉपर्टीज हैं इनके पास में। तो बहुत अच्छा पोजीशन बनी हुई है इन्होंने अपनी। और आपको पता ही होगा महेंद्र सिंह धोनी जी भी इनके ब्रांड एम्बेसडर हैं, तो काफी अच्छा इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है। अब अच्छी खबर क्या है इनके लिए कि श्री नरेंद्र मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री जो है, उनका विजन है कि 2022 तक सबके पास अपना घर होना चाहिए। जी हाँ, तो इसके चलते हुए आगे घरों की डिमांड बढ़ेगी, उनकी पॉलिसीज कुछ इंप्रूव करेंगे वो ताकि घरों की डिमांड बढ़े। इस वजह से भी ये आशंका लगाई जा रही है कि आपको अच्छा एडवांटेज मिल सकता है इस स्टॉक में लॉन्ग टर्म व्यू अगर आप रख रहे हैं तो। अब जैसा आपको पता है कि इनकी टैगलाइन है अब घर आ जाओ, तो इनके बेसिकली ये हेल्प करते हैं यंग कपल्स को अपना घर का लोन लेने के लिए और घर को सजाने के लिए। तो बहुत अच्छा मुहिम है इनका, बहुत अच्छा ऑब्जेक्टिव है और आप सबको हेल्प करते हैं कि आप, आपका अपना घर खुद हो जाए, तो बहुत अच्छी बात है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। अब हम चलकर इसके देखते हैं प्रमोटर स्टेक होल्डर्स की क्या पोजीशन है। 23% प्रमोटर का स्टेक होल्डर थोड़ा बढ़ाया है उन्होंने पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में। और अगर हम बात करें अब इनकी एफआईआई की होल्डिंग वो थोड़ी घट गई है, वो थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है और इसी वजह से थोड़ा स्टॉक प्रेशर में है। डीआई की होल्डिंग थोड़ी स्टडी है, थोड़ी बढ़ रही है और अदर्स की इंडियन रिटेलर की थोड़ी पंद्रह परसेंट के आसपास है। तो कुछ जब समय इंप्रूव होगा इसका हाउसिंग मार्केट जब यहाँ पे पॉलिसीज अच्छी होंगी तो एफआईआई बहुत भरमार करके इसको उठाएँगी। अभी आपको जिस रेट पे मिल रहा है ये, आगे आपको कभी इस रेट पे नहीं मिल सकता है अगर एफआईआई इसको बाय करना शुरू करती है और इंडियन गवर्नमेंट इसकी पॉलिसीज, हाउसिंग पॉलिसी को इंप्रूव कर देती है। तो काफी अच्छा आउटलुक रहेगा, पर अभी नियर टर्म के लिए कोविड के चलते हुए थोड़ा सा सप्रेस है इसका view. Please consult your financial advisor before investing in trading. अब हम चलकर इसके बात करते हैं टारगेट की क्या होगी टेक्निकल लेवल्स पर। तो सबसे पहले आपको इनकी वेबसाइट के बारे में दिखा दें तो वेबसाइट में इनका इंस्टेंट होम अप्रूवल करते हैं, बहुत जेन्युइन ई एम आई प्रोवाइड करते हैं। आप ऑनलाइन कैलकुलेट कर सकते हैं कितनी ई एम आई हो रही है आपकी, और ऐप से आप इनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। जैसा आपको बताया इनके पास बहुत सारी प्रॉपर्टीज है डिफरेंट लोकेशन पे। एक अच्छी खबर यह है कि आपके पास अगर प्रॉपर्टी है और आपको कुछ पैसे की अर्जेंट कैश की जरूरत है तो उसके अगेंस्ट वो आपको लोन भी दे देते हैं, जिससे इनको भी फायदा मिलता है और आपको प्रॉपर्टी बेचने की भी जरूरत नहीं पड़ती है। और प्रधानमंत्री आवास योजना के साथ तो ये मिले हुए हैं ही, जिसकी वजह से इनका काफी अच्छा प्रॉफिटेबल रहता है। और अगर आप बात करें कि इनकी व्यू की, तो एक मिनट का जरा यहाँ पे देखेंगे कि इनका जो विजन बनता है कि कैसे ये लोगों को होम लेने के लिए हेल्प करते हैं, प्रोड्यूस कराने के लिए, तो वो अच्छा व्यू बना के रखते हैं, कैसे सोचें, कैसे अपना घर देखें, कैसे लोन अप्लाई करें। तो काफी कंसेप्चुअली इन्होंने अप्लाई कराने की कोशिश की है और अप्रूवल करने के बाद में देखिए क्या फीलिंग्स दिखाते हैं बच्चों की। तो बहुत अच्छा सेंटिमेंटल यूज किया है इन्होंने आ, लोगों को एनकरेज करने के लिए, घर बाय करने के लिए। तो काफी अच्छा इंटरेक्टिव वेबसाइट है, इस बात की तारीफ करनी पड़ेगी क्योंकि हम आईटी से हैं तो हम बता सकते हैं काफी अच्छा वेबसाइट उन्होंने डिजाइन किया हुआ है, डेवलप किया हुआ है, बहुत अच्छा मेहनत की है उन्होंने इसके लिए। अब अगर हम चलकर बात करें जो हमारे नए दर्शक हैं, सबसे पहले हम उनका स्वागत करना चाहते हैं। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट स्टॉक बेस्ड इंफॉर्मेशन और टाइम टू टाइम इंफॉर्मेशन मिलती रहे। यहाँ पर एजुकेशन वीडियो भी मिलती है और आपको एजुकेशन वीडियो के साथ में मोटिवेशनल वीडियो भी मिलेंगे। और इसके साथ में आपको हम लोग time to time quarterly results की बात करेंगे और साथ में आपको बताएँगे कि आप किस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं, फंडामेंटल वैल्यूएशन क्या है उनकी और टेक्निकल लेवल पर क्या है, और कोई न्यूज बेस्ड स्टॉक है तो उसकी भी खबर बताते हैं और आपको एजुकेशन वीडियो भी प्रोवाइड करते हैं stock market से रिलेटेड और नॉन stock market रिलेटेड भी। अब चलकर जरा हम बात करते हैं आज का कारोबार कैसा चल रहा है। आज निफ्टी कारोबार थोड़ा धीमा चल रहा है, कभी ऊपर जाता है, कभी नीचे जाता है, कभी प्लस कभी माइनस, पर बैंक निफ्टी जो है वो थोड़ा सा कंसिस्टेंटली एक नेगेटिव जोन में बना हुआ है। तो ये थोड़ा सा प्रेशर बना सकता है बैंक निफ्टी यहाँ पर, क्योंकि बैंक निफ्टी जब कारोबार करता है तो उसको वो लीडिंग इंडिकेटर की तरह से माना जाता है बैंक निफ्टी का, तो थोड़ा प्रेशर बन रहा है। हमारी शॉर्ट पोजीशन जो हमने कल कैरी फॉरवर्ड की थी वो रखे हुए हैं। और आपको बता दें हम लोग पेड सर्विस प्रोवाइड करते हैं निफ्टी फ्यूचर और बैंक निफ्टी की। कल हमने ऑप्शन में काम किया था और करीब करीब हमको 62,000 के आसपास प्रॉफिट हुआ है। उसका वीडियो हमने अपलोड किया अपने चैनल पर, आप देख सकते हैं किस तरह से हमने ट्रेड किया है, किस तरह से हम स्ट्रेटजी बनाते हैं और किस तरह से हमारा सिस्टम हमको ट्रेड करने के लिए बताता है। ये पेड सर्विस है, आप चाहें तो अपना इंटरेस्ट कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, हम उसको आपको डिटेल प्रोवाइड कर देंगे। अब अगर इसका वीकली चार्ट का देखा जाए तो ये फॉलिंग चैनल में था, इसका शुरू से जो इंडिकेटर है वो फॉलिंग चैनल में है। उसकी वजह से अभी जो ये चैनल का लास्ट तीन हफ्ते से इसने इस चैनल को ब्रेकआउट किया है, तो यहाँ से थोड़ी अच्छी वैल्यू बाइंग बन रही थी, जिसकी वजह से कुछ लोगों ने यहाँ पे पोजीशन ली हुई है। हम जैसा हमेशा बोलते हैं, हम आपको लेवल्स बताएंगे इसके। अच्छा स्टॉक है, लॉन्ग टर्म व्यू बहुत अच्छा है, पर आपको कहाँ पे खरीदना है ये आपका एक बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है। अब अगर हम बात करते हैं इसके जो फर्स्ट लेवल रेजिस्टेंस था, जब ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था, ये था करीब करीब सेवन, वन हंड्रेड एटी के आसपास। वो उसने ऊपर गया, कुछ दिन सस्टेन रहा और उसके बाद में उसने तोड़ के थोड़ा नीचे आया। तो हो सकता है स्ट्रक्चरली थोड़ा सा नीचे को आने की आगे फर्दर कोशिश करेगा। लेवल हम आपको बताएंगे। इसके ऊपर का रेजिस्टेंस था 219 जो उसने उसको क्रॉस कर दिया था, और इसके ऊपर का जो रेजिस्टेंस था वो करीब करीब था आपका 252, जो इसने वो भी क्रॉस कर दिया था। तो बहुत अच्छा मूव किया इसने अपवर्ड। हो सकता है रिट्रेस कर रहा है यहाँ पर, हो सकता है यहाँ से बाउंस बैक करे, हो सकता है यहाँ से थोड़ा नीचे आए। लेवल हम आपको आगे बताते हैं किस लेवल पर आपको खरीदना है, पर फंडामेंटल वैल्यूएशन के हिसाब से कंपनी अच्छी है। अगर आप सुपर ट्रेंड इंडिकेटर भी देखें तो आज सुपर ट्रेंड के इंडिकेटर ने उसको सेल सिग्नल दिया है यहाँ पर, तो हो सकता है कुछ दिन नमी बनी रहे अगर ये इसके नीचे क्लोज करता है आज। वहीं पे अगर मूविंग एवरेज की बात करें, जनरली मूविंग एवरेज एक स्लो इंडिकेटर होता है, पर इंटरेस्टिंगली, बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट, आप समझिए इस बात को, इस बार मूविंग एवरेज ने इसको तीन दिन पहले इंडिकेटर दे दिया था कि मैं यहाँ पर डाउन जाने की कोशिश करूंगा। तो आप समझिए, हो सकता है कि कुछ टर्म के लिए ये डाउनवर्ड फॉल बना रहे। कुछ लोग मूविंग एवरेज फॉलो करते हैं, कुछ लोग सुपर ट्रेंड फॉलो करते हैं, पर ज्यादातर लोग मूविंग एवरेज को देखते हैं, तो उसके हिसाब से हो सकता है मूविंग एवरेज क्रॉस करने के बाद इस पे थोड़ा सा टेक्निकली प्रेशर आ रहा है नीचे की तरफ को। अब अगर हम बात करें इसकी 15 मिनट चार्ट की, तो 15 मिनट चार्ट पे आप देखें तो पहले एक घंटे में ही इसने काफी डैमेज हो गया था इसके स्टॉक में, और उसके बाद में इसने अभी थोड़ा सा स्टेबिलिटी ग्राउंड बन रही है। हो सकता है यहाँ पे लोअर लेवल पे अच्छी डिमांड आए स्टॉक के रेफरेंस में। अब यही चीज अगर हम एक मिनट चार्ट के हिसाब से देखें तो आप देखिए यहाँ पर एक मिनट के चार्ट में अगर आपको डिटेल में जूम आउट करके दिखाएंगे तो पहली जो एक घंटे का कारोबार हुआ है उसमें काफी डैमेज हुआ है। यहां से देखिए वॉल्यूम भी यहाँ पे काफी अच्छा है और डैमेज भी काफी हुआ है यहाँ पर। ये पहले 15 मिनट में, फिर थोड़ा स्टेबिलिटी, फिर उसके बाद आखिर के 15 मिनट में, तो एक घंटे में इस तरह से कारोबार हुआ, आधा घंटा स्टेबिलिटी रही पहले और आखिर के आधा पंद्रह पंद्रह मिनट इसने काफी डैमेज किया है। उसके बाद में भी यहाँ पे कंसोलिडेशन जोन है, अभी देखेंगे दिन भर का ऐसे कारोबार करेगा, पर हमारे हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए काफी अच्छा व्यू है। जब पॉलिसीज चेंज होंगी तो बहुत अच्छा प्रॉफिट मिलेगा इसको अपने काम के करने के लिए। अब हम बात करते हैं आपको, अगर आपको बाय करना है कहाँ पे बाय करेंगे। अगर आप एज अ ट्रेडर बाय कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा सावधान रहना है, कहाँ पे बाय करेंगे वो हम बताएंगे। पर अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की आप बात करें तो हम आपको तीन डिफरेंट सेगमेंट्स बताएंगे जहां पे आपको बाय कर सकते हैं। सबसे पहला, आप करंट मार्केट प्राइस पे बाय कीजिए इसको, जो अभी चल रहा है छोटी क्वांटिटी में, पर सबसे पहले आप यहाँ पे बाय कीजिए। दूसरा सेगमेंट जो आपका रहेगा वो रहेगा 165 के आसपास। यहाँ पे अच्छी डिमांड हो सकती है क्योंकि यहाँ से बाउंस पहले रेजिस्टेंस था, तो अब यहाँ पे अब यहाँ पे सपोर्ट की तरह से काम करेगा, तो आप यहाँ पे खरीद सकते हैं इसको। और जो तीसरा सेगमेंट रहेगा वो 135 के आसपास रहेगा, यहाँ पर भी आपकी अच्छी बाय कर सकते हैं। तो ये तीन रेंज, करंट मार्केट प्राइस, फिर पर कम क्वांटिटी में, और बाकी दो जगह पर आपको अच्छी क्वांटिटी रखनी है, 165 and 135, you can buy at these levels. और इसका टारगेट जो हम आपको बता रहे हैं एक साल के लिए, इसका टारगेट करीब करीब 350 का टारगेट हम बता रहे हैं। हमारे हिसाब से इसकी फंडामेंटल वैल्यूएशन बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी तरह पॉइज्ड है अपनी पोजीशन में मार्केट में, पर ओवरऑल इंडस्ट्री थोड़ी नेगेटिव जा रही है और आरबीआई का गवर्नर का जो वीकेंड पे न्यूज आई है उसके चलते हुए भी थोड़ा सा इस पर प्रेशर है, क्योंकि उन्होंने बोला है कि एनपीए जीएनपीए थोड़े इंप्रूव बढ़ेंगे यहाँ पर, तो इस वजह से थोड़ा सा नमी आ सकती है। इसीलिए हम आपको हमेशा बोलते हैं जब आप लॉन्ग टर्म देख रहे हैं तो स्टैगर्ड मैनर में खरीदिए, और जो ट्रेडर की तरह से देख रहे हैं इसका टारगेट आपको ढाई सौ रुपये बता रहे हैं, तीन महीने तक आपको इसका टारगेट ढाई सौ रुपये आ जाएगा। तो आप शॉर्ट टर्म के लिए भी खरीद सकते हैं इसको, और लॉन्ग टर्म के लिए तो अच्छा पोर्टफोलियो में रहेगा ही रहेगा। ये हमारे खुद के पोर्टफोलियो में हमने क्लाइंट को भी रिकमेंड किया हुआ है अपने, ये अच्छा स्टॉक है, आप चाहें तो इसको अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं। दोस्तों अगर कोई भी क्वेश्चन होगा तो प्लीज क्वेश्चन पूछिएगा, और अगर आपके पास एग्जिस्टिंग होल्डिंग है तो बताइए कितने आपने खरीदा है और कितना आपका टाइम फ्रेम है, ताकि हम आपको कस्टमाइज एडवाइस कर सकें। ये भी हम आपको कमेंट में पास करेंगे। और अगर आप पेड सर्विस में इंटरेस्टेड है हमारी Nifty bank Nifty future and option की, तो आप हमें कमेंट डालिए, हम आपकी डिटेल्स वाया मेल आपको भेज सकते हैं। Thank you very much for your time. I wish you are learning on this channel and I wish you good luck for future activities. मैं आशा करता हूं आप यहाँ पर सीख रहे हैं और मैं आप, मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। धन्यवाद।